हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल, मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आप लोगों से मेरा अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि वीडियो को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, हर बार के भांति इस बार भी हम आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो चलिए हम सुनाते हैं आप लोगों को कहानी। कहानी कैसी लगी आप लोग कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। है क्या, किसी राज्य के एक नगर में एक लड़का रहता था जो कि पेंट का काम किया करता था। वह उस नगर के जंगल के पास में अपने परिवार के साथ रहा करता था। वह पेंटर होने के कारण बहुत ही सुंदर सुंदर पेंटिंग किया करता था। जो भी चीज़ करता वह अपने पेंटिंग के द्वारा एकदम नई जैसी कर देता था। वह पेंटर तो था और काम भी बहुत अच्छा करता था, पर जिस तरह की वह मेहनत करता था उस हिसाब से उसको मेहनताना नहीं मिलता था। और उसका परिवार भी थोड़ा बड़ा था, जिसके कारण उसके परिवार का खर्च चलाना उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा था। लेकिन फिर भी वह अपने काम से लोगों को संतुष्ट अवश्य कर देता था। कभी-कभी तो उसके साथ ऐसा होता था कि कम मेहनताना मिलने के कारण उसको कभी-कभी भूखों भी रहना पड़ता था, क्योंकि जब उसकी पत्नी उससे खाने के लिए बोलती तब कभी-कभी वह बोल देता था कि नहीं, मुझको भूख नहीं लगी है, या फिर मैं जहाँ काम कर रहा था वहाँ पर हमको खाना खिला दिया गया, इसलिए ताकि उसके बच्चे भूखे ना सो सके।
एक बार की बात है, उस नगर के एक सेठ थे। उन्होंने उसको अपने यहाँ पेंटिंग करने के लिए बुलाया। वह जब उस नगर के राजा के पास में गया, सेठ के पास में गया, तो उन्होंने अपने यहाँ की एक नाव उसको पेंट करने के लिए कहा। वह उस नाव को पेंट करके एकदम नया जैसे बना दिया। पर जब वह पेंट कर रहा था तब उसने क्या देखा कि नाव में एक बहुत बड़ा सा छेद हो गया है। तब उस व्यक्ति ने उस छेद को लकड़ की सहायता से भर दिया और उसके ऊपर बहुत अच्छा सा पेंट भी कर दिया, जिसके कारण अब वह एकदम न्यू दिखने लगी। जब वह उस पर पेंट कर दिया तो उसके बाद सेठ को बुलाया। सेठ ने नाव को एकदम नया देखा तो खुश हो गए और सेठ ने कहा कि मैं तुम्हारे काम से बहुत प्रभावित हुआ हूँ, तुम बहुत अच्छा काम करते हो, पर तुम कल आना तब मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा। अब वह व्यक्ति बेचारा क्या करता, एक तो उसके घर में इतना बड़ा परिवार और उसका खर्च भी नहीं चला पा रहा था, पर फिर भी उसने सेठ जी से कुछ नहीं कहा और वह अपने घर चला गया। अगले दिन की बात है, सेठ का पूरा परिवार घूमने के लिए गया। तब सेठ का परिवार एक नदी में नौका विहार करने के लिए कहा। पूरा परिवार उस नाव पे सवार हो करके नदी में मौज मस्ती कर रहा था। तभी उस सेठ के नौकर ने सेठ को यह बताया कि नाव में तो एक छेद था। यह सुन करके सेठ बहुत चिंतित हो जाते हैं और सोचते हैं कि काश मेरा परिवार सकुशल बाहर आ जाता, क्योंकि छेद होने की वजह से नाव में पानी भी भर सकता था। थोड़ी देर के बाद सेठ ने क्या देखा कि उनका पूरा परिवार उसी नाव में बैठ करके हंसता खेलता और आपस में एक दूसरे से हंसी मजाक करता हुआ वापस सेठ की तरफ आ रहा है। सेठ जी अपने परिवार को देख करके बहुत खुश होते हैं और जब उनका परिवार बाहर आ जाता है तब वह अपने घर को चले जाते हैं। उसी दिन सुबह के समय वह लड़का जब अपना मेहनताना लेने के लिए सेठ के पास आता है, तब सेठ ने उसके द्वारा नाव पर पेंट किए हुए होने से बहुत खुश तो थे ही और उस लड़के से कहने लगे कि तुमने बहुत अच्छा काम किया, पर यह बताओ, नाव में एक छेद था जिसको मैंने एक लक्कड़ के सहायता से बंद कर दिया और उसके बाद उस पर मैंने पेंट कर दिया। यह सुन करके वह सेठ बहुत खुश हुआ और उस लड़के से कहने लगे कि मैं तुम्हें पाँच सौ के बजाय पाँच हज़ार रुपये मेहनताना दूंगा। यह सुन करके वह लड़का पाँच हज़ार मेहनताना लेने से मना करने लगा, पर सेठ ने फिर उसको और भी अच्छी तरह से समझाया और बताया कि अगर तुमने नाव में लकड़ की सहायता से वह छेद बंद ना किया होता तो मेरे परिवार के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती, पर तुमने अपनी सूझबूझ के द्वारा जब नाव में पेंट किया तो उस नाव में जो छेद था पहले तुमने उसको भरा, उसके बाद में पेंट किया। इसलिए मैं तुम्हारी ईमानदारी, मेहनत, लगन और योग्यता से बहुत खुश हुआ हूँ। जब इतना समझाया सेठ ने उस लड़के को, तब वह लड़का पैसे ले लिया और उसके बाद वह अपने घर को चला गया। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हम जो भी कार्य करें अपनी पूरी मेहनत, लगन और ईमानदारी से करें। ऐसा नहीं कि हमको मेहनताना कम मिल रहा तो मैं उल्टा सीधा ही करके आ जाऊं। नहीं, आपका अपना दायित्व बनता है कि हम जो भी काम करें तो पूरी मेहनत, लगन और ईमानदारी से करें। जिस तरह से उस पेंटर ने किया। उसी तरह हमारा भी यही फ़र्ज बनता है कि हम ऐसा काम करें जिससे किसी का नुकसान ना हो सके। दोस्तों, तो यह रही आज की कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली कहानी में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।